नमस्कार, darsh news में आप सभी दर्शकों का स्वागत है। मैं प्रीति दयाल आपके साथ। बिहार के शिक्षा विभाग के acs kk pathak की कार्यशैली से न सिर्फ विभागीय कर्मचारी और शिक्षक डरे हुए रहते हैं, बल्कि कई जिलों के जिलाधिकारी भी kk pathak की कार्यशैली से खौफ खाते हैं और उनके आदेश के खिलाफ अपने Power का इस्तेमाल करने से भी डरते हैं। इसका एक उदाहरण दरभंगा के जिलाधिकारी के एक पत्र से लगाया जा सकता है, जिसमें भीषण गर्मी और लू से बचाव के लिए स्कूल के समय में बदलाव करने से पहले उन्होंने मुख्य सचिव को पत्र लिखकर अनुमति मांगी है। इस पत्र में उन्होंने भीषण गर्मी और लू की वजह से आंगनबाड़ी और मिशन दक्ष के लिए संचालित हो रहे स्कूल की टाइमिंग सुबह 7 से 9 बजे तक करने की अनुमति मांगी है, जबकि मालूम हो कि जिलाधिकारी को इस तरह की आपदा की स्थिति में खुद धारा 144 के तहत आदेश जारी करने का Power मिला हुआ है। इस आदेश का इस्तेमाल करते हुए पटना, गया, नवादा समेत कई जिलों के जिलाधिकारियों ने स्कूल के समय में बदलाव का आदेश जारी किया है। लेकिन ध्यान देने वाली बात है कि इन जिलों के जिलाधिकारियों ने भी kk pathak के आदेश को ध्यान में रखा है। kk pathak ने मिशन दक्ष का समय सुबह 8 बजे से 10 बजे तक रखा है। यही वजह है कि पटना के जिलाधिकारी ने धारा 144 के तहत आदेश निकालते हुए स्कूल की टाइमिंग 10:30 के बाद प्रबंधित किया है। यानी कि उनके आदेश से kk pathak के आदेश पर किसी प्रकार का असर पड़ने वाला नहीं है, जबकि दरभंगा के जिलाधिकारी सुबह 7 से 9 बजे तक स्कूल की टाइमिंग करना चाहते हैं और धारा 144 के तहत सुबह 7 से 9 बजे तक आदेश निकालने पर kk pathak के आदेश पर असर पड़ना तो लाजमी था। यही वजह है कि दरभंगा के जिलाधिकारी ने धारा 144 के तहत अपने Power का इस्तेमाल करने के बजाय मुख्य सचिव को पत्र लिखकर अनुमति मांगी है। बता दें कि दरभंगा के जिलाधिकारी के पत्र के सोशल मीडिया पर VIRAL होने के बाद कई सामाजिक कार्यकर्ता डीएम के विवेक पर सवाल उठा रहे हैं और उन्हें kk pathak से डरा हुआ बता रहे हैं। अब देखना है कि दरभंगा के जिलाधिकारी के पत्र के आलोक में बिहार के मुख्य सचिव क्या फैसला करते हैं। इधर बताते चले कि पिछले साल ठंड के मौसम में पटना समेत कई जिलों के जिलाधिकारी ने स्कूल के समय में बदलाव किया था, जिस पर kk pathak ने कड़ी आपत्ति जताई थी और डीएम के आदेश को शिक्षा विभाग ने रद्द कर दिया था। इस मामले में kk pathak के आदेश का पटना के तत्कालीन जिलाधिकारी चंद्रशेखर सिंह ने विरोध भी जताया था और सरकार के वरीय अधिकारी से हस्तक्षेप की मांग की थी, लेकिन उस समय सरकार के द्वारा kk pathak के आदेश के खिलाफ किसी तरह की कार्रवाई नहीं की गई थी। यही वजह है कि इस बार गर्मी की छुट्टी में डीएम आदेश निकालने के दौरान kk pathak के आदेश का ध्यान रख रहे हैं। तो फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। अगर आपने अभी तक हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जल्द सब्सक्राइब कर दें। इसके साथ ही अगर ये वीडियो Facebook के माध्यम से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलें।